आज Feluda की जो कहानी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी उसका नाम है the coins of Jahangir. तो शुरू करते हैं कहानी मेरी यानी गरिमा की आवाज़ में। Feluda, तोपशे और लाल मोहन बाबू आपस में बातें कर रहे हैं, तभी उनके पास किसी का फ़ोन आता है। फ़ोन है शंकर प्रसाद चौधरी का, जो पानीहाट नाम की पास की एक जगह से कॉल कर रहे हैं। वो काफ़ी घबराए हुए हैं। वो Feluda से कहते हैं कि उन्हें Feluda से कोई बहुत ज़रूरी बात करनी है और इसके लिए वो चाहते हैं कि वो उनके शहर, उनके घर पे आएँ। बात पक्की हो जाती है और सैटरडे को Feluda, तोपशे और लाल मोहन बाबू वहाँ जाने की तैयारी करने लगते हैं। ये जो मिस्टर चौधरी थे, इनकी एक बड़ी अजीब सी शर्त थी। ये Feluda से कहते हैं कि वो चाहते हैं कि ये तीनों लोग जो उनके यहाँ आ रहे हैं वो अपना नाम और अपनी पहचान बदल कर आएँ, जिससे वहाँ किसी को इनके ऊपर शक ना हो कि Feluda एक detective हैं। Feluda, तोपशे और लाल मोहन बाबू आपस में डिस्कस करते हैं और तीनों के नाम बदल दिए जाते हैं। Feluda अपना नाम रखते हैं सोमेश्वर रॉय और वो एक बायोग्राफी लिखने वाले बनके, एक राइटर बनके वहाँ सबसे मिलेंगे। लाल मोहन बाबू एक बर्ड वॉचर, यानी कि जो चिड़िया के ऊपर Research करते हैं, वो बन के सबसे वहाँ मिलेंगे। उनका नाम होगा भाबा तोष सिन्हा। और तोपशे जो है वो लाल मोहन बाबू का कज़न बन के वहाँ जाएगा, उसका नाम होगा प्रबीर। इस तरह से तीनों लोग थोड़ा बहुत अपना गेटअप भी चेंज करके निकल जाते हैं कैलकाटा के पास ही एक जगह जिसका नाम है परिहात। ये जो मिस्टर चौधरी हैं ये वहाँ काफ़ी रईसों में गिने जाते हैं। गंगा किनारे इनका बहुत बड़ा घर है, उसमें बहुत सुंदर सा गार्डन है जिसमें किस्म किस्म के गुलाब के फूल लगे हैं और वहाँ बहुत सी चिड़ियाँ हैं जो विचरण करती रहती हैं। उन्हीं की Research में लाल मोहन बाबू का ऐसा दिखाना है कि वो इन्हीं चिड़ियों की Research करने या उन पर स्टडी करने के लिए वहाँ पर आए हुए हैं। मिस्टर चौधरी कुछ परेशान से हैं। वो Feluda को ऊपर अपने जो उनकी कोठी है उसमें ऊपर माले पे ले जाते हैं। उनकी कोठी से लगी हुई ही छोटी सी नहर जैसी है जो गंगा नदी की ही एक पार्ट है और उनकी एक बूढ़ी बुआ वहाँ रहती हैं जो इस गंगा नदी का जो एक पार्ट है, नहर जैसी है, उसमें रोज़ स्नान करने जाती हैं। मिस्टर चौधरी Feluda को बताते हैं कि आज उनका जन्मदिन है और ठीक बारह महीने पहले जब उनका जन्मदिन हुआ था तब उनके तीन दोस्त वहाँ पर आए थे और आ, कुछ ऐसी बात हो गई थी जिसके कारण मिस्टर चौधरी बहुत परेशान हैं। मिस्टर चौधरी अपने बुआ के कमरे में जाते हैं और वहाँ एक बड़ी सी तिजोरी रखी होती है, वो उसको खोलते हैं। उसमें से एक लाल रंग का मखमल का बटुआ निकालते हैं। उस बटुआ को वो पलटते हैं तो उसमें चमकते हुए सोने के सिक्के थे। हर सिक्के पर एक निशान था, जैसे एक ज़ोडिएक साइन के निशान होते हैं उसी तरह के निशान थे।
मिस्टर चौधरी कहते हैं कि पहले ये बारह सिक्के हुआ करते थे और अब ये सिर्फ ग्यारह सिक्के हैं। ये सिक्के जहांगीर राजा जो थे वो यूज़ करते थे, उनके ज़माने के सिक्के हैं और बहुत ही वैल्यूएबल सिक्के हैं। लेकिन जब तक इन सिक्कों का सेट कंप्लीट नहीं होता तब तक इनकी उतनी कीमत नहीं मिलती जितनी कीमत ये मिलेगी। ये लगभग पचास लाख रुपए के ये सिक्के हैं उस ज़माने में। बताते हैं मिस्टर चौधरी कि जब पिछली बार इनकी बर्थडे थी तब इनके तीन दोस्त आए थे। एक ए, इनके बहुत पुराने बिजनेसमैन इनके दोस्त हैं जो 25 वर्षों से इनके साथ बिजनेस कर रहे हैं। उनका नाम है नरेश किंजल। वो बहुत ही तेज़ दिमाग के, थोड़ा झूठ सच करने वाले, बिल्कुल एक बनिया जैसे आदमी हैं। एक डॉक्टर सरकार वहाँ आए थे जो इनकी बुआ जी का इलाज करते हैं और कभी-कभी इनकी कोठी पे आते हैं। वो भी इनके बहुत ही ख़ास दोस्तों में से एक हैं, उनके विश्वासप्रद हैं। और तीसरे आए थे कालीनाथ रॉय। कालीनाथ रॉय जो हैं ये मिस्टर चौधरी के बचपन के साथी हैं, लेकिन जैसे कि हाई स्कूल या ट्वेल्थ करने के बाद इन लोग का कोई भी टच में नहीं रहे थे ये लोग दूसरे के। पैंतीस साल के बाद अचानक ये कालीनाथ रॉय जो थे वो इनसे कांटेक्ट करते हैं मिस्टर चौधरी से और वो कहते हैं कि वो उनसे मिलना चाहते हैं। तो मिस्टर चौधरी उनको अपने जन्मदिन पर इनवाइट कर लेते हैं। अब एक साल पहले लगभग शाम के सात बजे ये सब लोग इकट्ठा होते हैं और इनसे कहते हैं मिस्टर चौधरी से कि वो जो उनके दादाजी के अच्छे पुराने सिक्के हैं या उनकी कोई भी वैल्यूएबल चीज़ है वो उसे देखना चाहते हैं। मिस्टर चौधरी के जो ये सिक्के थे ये काफ़ी फेमस थे उस गांव में कि इनके पास सोने के बारह सिक्के हैं जो बहुत वैल्यूएबल हैं। मिस्टर चौधरी ये बारह सिक्के दिखाते हैं। ये सिक्के लेके आते हैं उनके कज़न थे जयंत बाबू, जो उनके बुआ के लड़के थे, उसी कोठी में कभी-कभी वो आते थे उनसे मिलने के लिए। जयंत बाबू जब सिक्के लेके आते हैं तो वो पूरे बारह सिक्के होते हैं। मिस्टर चौधरी इसको सजा के सबको दिखाते हैं। तभी अचानक लाइट चली जाती है। तुरंत जनरेटर स्टार्ट किया जाता है, लाइट आती है। फिर मिस्टर चौधरी ये सिक्के सारे भर के और वापस तिजोरी में रखाते हैं। लेकिन जब बाद में अगले दिन वो सोचते हैं कि लाओ एक बार सिक्के गिन लेने चाहिए, तब वो सिर्फ ग्यारह ही सिक्के निकलते हैं। मिस्टर चौधरी अब बहुत अफसोस करते हैं कि क्यों नहीं उस शाम को उन्होंने सिक्के वहीं पे गिने थे। जो चोर होता शायद उस समय पकड़ लिया जाता। अब सारे मेहमान वापस जा चुके हैं और सारे इनके खास हैं। किस तरह वो किसी से भी पूछें कि किसने सिक्के चुराए थे। Feluda को वो ये बात बताते हैं और वो कहते हैं कि उन्हें बहुत पछतावा है इस चीज़ का कि उन्होंने इतना महत्वपूर्ण सिक्का अपना ही खो दिया। वो चाहते हैं कि उनके फिर वही तीनों दोस्त एक बार उस शाम को पार्टी में आएँ तो शायद वो फिर से चोरी करना चाहेंगे उसमें से कोई सिक्का, तो उसमें से चोर को पकड़ा जा सकेगा। अपना ये प्लान बताते हैं Feluda को और इसीलिए उन्होंने Feluda को यहाँ बुलाया है कि Feluda किसी तरह उनकी मदद करें उस चोर को पकड़ने में।
मिस्टर चौधरी ने जो ये उनकी प्लानिंग है, ये सिर्फ अपने कज़न, अपने बुआ के लड़के जयंत बाबू को इसके बारे में बताया है, क्योंकि जयंत बाबू पर वो आंख मूंद के भरोसा करते हैं। Feluda समझ नहीं पाते कि वो क्या कहें। वो पूछते हैं उनसे कि जब चोरी हुई थी तब उन्होंने पुलिस को क्यों नहीं इन्फॉर्म किया। तो मिस्टर चौधरी कहते हैं कि नहीं, वो नहीं चाहते थे कि उनकी दोस्ती अब ख़राब हो अपने किसी भी दोस्त से, तो इसीलिए उन्होंने पुलिस को इन्फॉर्म नहीं किया था। खैर शाम हो जाती है और इनके तीनों दोस्त, इनके वो बिजनेस पार्टनर मिस्टर किंजल, वो डॉक्टर मिस्टर सरकार और इनके पुराने दोस्त मिस्टर रॉय, सारे एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं। सब शाम को बाहर बैठे हुए थे गार्डन में। उस समय काफ़ी धूप थी, लगभग चार बजे होंगे। जयंत बाबू धूप में ही गार्डन में रोजेस को देख रहे थे। लाल मोहन बाबू अपना भेष बदले और दूरबीन से लगातार एकदम सीरियसली चिड़ियों को देख रहे थे कि कोई उन पर शक ना करे। तो उपशे उनकी हेल्प कर रहा था। तब तक मैं Feluda देखते हैं कि ये जो नरेश किंजल हैं बिजनेसमैन और कालीनाथ रॉय, ये दोनों घर के अंदर जा रहे हैं। थोड़ी देर बाद जयंत बाबू भी अंदर चले जाते हैं और फिर नौकर उनका जो था वो अचानक तेज़ी से बाहर भागते हुए आता है और मिस्टर चौधरी को बताता है कि जयंत बाबू बेहोश होकर गिर गए हैं। मिस्टर चौधरी बहुत घबरा जाते हैं क्योंकि थोड़ी देर पहले ही उन्होंने जयंत बाबू को वो चाबी दी थी उस तिजोरी की और कहा था कि वो सिक्के निकाल लाओ। अब जयंत बाबू वहाँ बेहोश होकर गिर गए हैं। सारे ऊपर भागते हैं तो वो जो उनके बुआ का कमरा होता है जिसमें वो तिजोरी रखी थी, उसी के बाहर जयंत बाबू गिरे पड़े हैं और उनके सर में से खून बह रहा है। मिस्टर सरकार जब ये देखते हैं तो वो जल्दी से जयंत बाबू को गोद में उठाते हैं। Feluda उनकी मदद करते हैं और उनको नीचे कार तक लेकर उन लोग हॉस्पिटल जाते हैं। तो मिस्टर सरकार और उनका नौकर जो था अनंता और जयंत बाबू, ये तीनों कार में बैठ के हॉस्पिटल चले जाते हैं। Feluda वापस अंदर आते हैं, फिर कुछ घबरा कर ऊपर के माले पे जाते हैं। थोड़ी देर के बाद वो फिर से नीचे आ जाते हैं। सब उनसे पूछते हैं वो कहाँ गए थे, तो वो कहते हैं कि वो बुआ जी को देखने गए थे, कहीं अपने बेटे को इस तरह से बेहोश होकर गिरता देख के वो परेशान ना हो गई हों। मिस्टर चौधरी काफ़ी परेशान होते हैं कि उनके कज़न को आखिर क्या हो गया। वो धूप में शायद बहुत देर तक घूम रहा था, इसलिए उसका सर चकरा गया और वो इस तरह से गिर गया, उसे चोट लग गई। शाम का इनका जो प्रोग्राम था, वो सिक्के लाना, उस चोर को पकड़ना, वो सब फ्लॉप हो जाता है। लेकिन Feluda उनसे पूछते हैं मिस्टर चौधरी से कि उन्होंने जयंत बाबू को चाबी दी थी, तो कहीं जब जयंत बाबू गिरे तो वो चाबी उनसे गिर तो नहीं गई। Feluda बोलते हैं कि वो ऊपर जब गए थे तो उन्होंने हर जगह चाबी देखी, लेकिन चाबी उन्हें कहीं भी नहीं दिखी। फिर उन्होंने बुआ जी की आंख बचाकर उस चेस्ट को धीमे से खोल के देखा तो वो लॉक था और वो नीचे चले आए, लेकिन वो चाबी कहाँ गई किसी को मालूम नहीं पड़ा।
रात हो गई, उस दिन पूर्णिमा की रात थी, बहुत अच्छी हवा चल रही थी। तो Feluda, तोपशे और लाल मोहन बाबू सब गार्डन में बैठ के बाहर ऐसी बातें कर रहे थे। रात के तकरीबन साढ़े बारह एक बजे का टाइम था। अचानक लाल मोहन बाबू कोई कविता सुनाने लगते हैं चांद के ऊपर। तब तक में सब लोग देखते हैं कि जो उनकी बुआ जी हैं वो सफ़ेद साड़ी पहने ऊपर बालकनी में आई। वो शायद इनकी कविता सुनकर जाग गई थी। वैसे भी बुआ जी को इंसोमिया की बीमारी है, वो रात रात भर जागती हैं और मिस्टर चौधरी बताते थे कई बार वो रात में उठ के खरिल में पान के पत्ते कूटने लगती हैं और खाने लगती हैं। उन्हें कुछ भी याद नहीं रहता कि उन्होंने कब खाना खाया था, किसी का नाम याद नहीं रहता। Feluda लोग तब तक में अंदर जाते हैं, तभी उन्हें टन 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 की आवाज़ आने लगती है। Feluda समझ नहीं पाते कि ये आवाज़ अचानक कहाँ से आने लगी। वो ऊपर की मंजिल पे जाते हैं तो देखते हैं कि आवाज़ बुआ जी के कमरे से आ रही है। शायद वो खरिल में पान के पत्ते कूट रही हैं। तभी थोड़ी दूर पे देखते हैं Feluda कि जो मिस्टर किंजल हैं वो मिस्टर चौधरी के साथ कुछ बातें कर रहे हैं, शायद बिजनेस से रिलेटेड। और ये कालीनाथ रॉय जो हैं, जो मिस्टर चौधरी के बचपन के दोस्त थे, वो अचानक Feluda की तरफ आ रहे हैं। इतनी रात गए सारे जगे हुए थे, ये आश्चर्य की बात थी। कालीनाथ रॉय Feluda से कुछ अटपटी सी बात करते हैं। वो Feluda से कहते हैं कि आखिर एक detective यहाँ क्या कर रहा है। वो Feluda को पहचान गए थे, वो जान गए थे कि कोई Feluda बायोग्राफी लिखने नहीं आए हैं। Feluda से वो कहते हैं कि इस घर के मामले से वो दूर रहें, नहीं तो इसका अंजाम ठीक नहीं होगा। Feluda को समझ नहीं आता कि आखिर कालीनाथ रॉय क्या जानते हैं और उन्हें किस बात से होशियार कर रहे हैं। सुबह होती है और सुबह की चाय पीते ही Feluda बाहर टहलने के लिए चले जाते हैं। जब वो लौट के आते हैं तो थोड़े से परेशान दिख रहे थे। थोड़ी देर बाद मिस्टर चौधरी भी आ जाते हैं और वरांडे में मिस्टर चौधरी, Feluda, तोपशे और लाल मोहन बाबू फिर से दोबारा की चाय पी रहे थे। तब तक में बाहर कार की आवाज़ आती है। उसमें डॉक्टर सरकार जयंत बाबू के साथ आए थे। तभी दूसरी तरफ से नरेश किंजल और कालीनाथ रॉय भी चले आ रहे थे। ये दोनों जहाँ भी रहते इकट्ठे ही रहते थे। डॉक्टर सरकार आके Feluda से बताते हैं कि जयंत बाबू की हालत अब काफ़ी ठीक है। जयंत बाबू के सर पे पट्टी बंधी हुई थी, उनकी चोट बहुत गहरी नहीं थी। सारे नाश्ता करने के लिए नीचे जाने लगते हैं। तभी Feluda मिस्टर चौधरी से कहते हैं कि एक मिनट के लिए वो रुकें और ऊपर की मंजिल पे चलें, उन्हें उनसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। Feluda मिस्टर चौधरी को लेके ऊपर की मंजिल पे चले जाते हैं। Feluda को मिस्टर चौधरी ने बताया था कि उस तिजोरी की दो चाबियां हैं, एक उनके पास रहती है, एक उनकी बुआ के पास रहती है। तो Feluda उनसे कहते हैं कि वो बुआ की चाबी लेकर और इस तिजोरी को खोलें।
बुआ की अलमारी से मिस्टर चौधरी चाबी निकालते हैं और वो तिजोरी खोलते हैं। जब वो तिजोरी खोलते हैं तो उनका सीना धक से रह जाता है, क्योंकि उसके अंदर वो लाल मखमल का बटुआ था ही नहीं जिसमें वो ग्यारह सिक्के थे। किसी ने वो बटुआ चुरा लिया था। वो घबरा जाते हैं और बहुत परेशान होने लगते हैं, उन्हें पसीना छूटने लगता है। Feluda कहते हैं कि इसमें परेशान होने वाली कोई बात नहीं, क्योंकि वो बटुआ Feluda के पास ही है। Feluda ने वो बटुआ इसलिए निकाल लिया था क्योंकि उन्हें शक था कि रात को वो बटुआ अवश्य चोरी हो जाएगा। शाम को जब डॉक्टर सरकार जयंत बाबू को गाड़ी से लेके चले गए थे, तब Feluda भाग कर ऊपर आए थे। जयंत बाबू के पॉकेट से उन्होंने पहले ही चाबी निकाल ली थी और उन्होंने उसी समय वो बटुआ निकाल के सुरक्षित अपने पास रख लिया था। मिस्टर चौधरी समझ नहीं पाते कि Feluda को आखिर किसके ऊपर शक है कि कोई रात में आके चोरी कर लेता। वो बड़े मन ही मन खुश होते हैं कि उनका सारा सामान सुरक्षित है। उसके बाद ये लोग नीचे चले जाते हैं। अब मिस्टर चौधरी को इंतज़ार होता है कि Feluda आखिर किसको चोर ठहराएंगे, कौन असली चोर निकलेगा। तब तक में Feluda आश्चर्यजनक रूप से डॉक्टर सरकार से पूछते हैं कि इस जगह, जो जगह है पानीहती, वहाँ पर कितने अस्पताल हैं। डॉक्टर सरकार कहते हैं कि एक ही अस्पताल है। तो कहते हैं कि फिर आप जयंत बाबू को उस अस्पताल लेकर क्यों नहीं गए थे? डॉक्टर सरकार थोड़ा हिचकिचा जाते हैं, फिर कहते हैं कि उनकी चोट बहुत गहरी नहीं थी, इसीलिए उनकी मरहम पट्टी उन्होंने घर में ही कर दी। Feluda कहते हैं हाँ, चोट गहरी हो भी कैसी सकती है, क्योंकि जहाँ पर वो गिरे थे और जहाँ से वो खून बह रहा था, दरअसल वो खून था ही नहीं, वो तो वो आलता था, वो लाल रंग जो औरतें अपने पैरों में लगाती हैं। डॉक्टर सरकार यह सुन के बिल्कुल चौंक जाते हैं और वो Feluda से कहते हैं कि क्या वो उन्हें झूठा साबित करना चाहते हैं। Feluda कहते हैं कि जब उन्होंने जब ऊपर गए थे तब उन्होंने देख के ही पहचान लिया था कि यह खून नहीं है, वह आलता है जो बहुत पतला था और ज़मीन पे बह रहा था। Feluda डॉक्टर सरकार से कहते हैं कि वो और ये जो जयंत बाबू हैं ये आपस में मिले हुए हैं और दोनों ने मिली भगत करके ऐसा नाटक किया गिरने का, जिससे कि शाम का जो प्लान था सिक्के निकालने का वो फ्लॉप हो जाए। रात में ये दोनों छुप के फिर से आने वाले थे और जयंत बाबू अपनी माँ की अलमारी में से चाबी निकालने वाले थे और वह सिक्के चुराने वाले थे। अब वो सिक्के वहाँ पर नहीं हैं। मिस्टर चौधरी कहते हैं हाँ, वो सिक्के अब उस तिजोरी में नहीं हैं, वो सिक्के चोरी हो चुके हैं। ये सुनते ही जयंत बाबू घबरा जाते हैं और वो कहते हैं कि वो सिक्के उन्होंने नहीं चुराए। रात को जब उन्होंने अपनी माँ की तिजोरी खोली तो वो तो खाली थी। सब सन्न रह जाते हैं। Feluda कहते हैं कि दरअसल जब बाहर रात में लाल मोहन बाबू वो कविता सुना रहे थे और सफ़ेद साड़ी पहने जो औरत बालकनी में आई थी वो उनकी बुआ जी नहीं थी, वो जयंत बाबू की माँ नहीं थी, बल्कि स्वयं जयंत बाबू थे जो अपनी माँ की सफ़ेद साड़ी पहन के बाहर आए थे।
इस चीज़ का शक उन्हें तब हो गया जब वो बुआ जी के कमरे में गए और Feluda ने देखा कि जो खरिल जिसमें से पान कूटने की आवाज़ आ रही थी, दरअसल वो बिल्कुल खाली थी, उसमें पान के पत्ते कूटे ही नहीं गए थे। तभी उस खरिल में से टन टन की आवाज़ आ रही थी। अगर इसमें कुछ कूटा गया होता तो उसकी आवाज़ टन टन करके नहीं, थप थप करके आती, अगर उसके अंदर कुछ पड़ा होता। इसीलिए Feluda को शक हो गया था कि कोई जानबूझकर यह दिखाना चाह रहा है कि उनकी माँ की जो बुआ जी हैं वो जगी हुई हैं और पान कूट रही हैं, जबकि वो जयंत बाबू थे। इसीलिए Feluda ने पहले ही वो सिक्के निकाल लिए थे। उन्हें पूरा यकीन था कि जयंत बाबू और डॉक्टर सरकार मिले हुए हैं और रात में आकर वो बुआ जी के उस तिजोरी में से चोरी कर लेंगे। मिस्टर चौधरी कहते हैं कि उन्हें अपने दोस्तों पर शक नहीं करना चाहिए था, उनका तो खुद का घर का सिक्का ही खोटा निकला। तब Feluda कहते हैं कि नहीं, जो उनके दोस्त हैं मिस्टर रॉय, कालीनाथ रॉय, जो पैंतीस साल के बाद अचानक उन्हें याद करके उनसे मिलने चले आए हैं, ये भी ठीक आदमी नहीं है। ये भी शायद चोरी की नीयत से ही घर में आए थे और ये बारह महीनों से जयंत बाबू और को ब्लैकमेल करके उनसे पैसे ऐंठ रहे हैं। ये बात सुन के जो कालीनाथ रॉय थे वो सकते में आ जाते हैं। तभी जयंत बाबू कहते हैं कि हाँ, ये मुझे ब्लैकमेल कर रहा है। दरअसल बारह महीने पहले जो ये मिस्टर रॉय थे उन्होंने जयंत बाबू को वो एक सिक्का उठा के अपनी पॉकेट में रखते हुए देख लिया था। वो तो उस समय चोरी नहीं कर पाए क्योंकि जनरेटर चलने से तुरंत लाइट आ गई थी, लेकिन इस बात के लिए वो जयंत बाबू को बारह महीने से ब्लैकमेल कर रहे थे और उनसे पैसे ले रहे थे। इसीलिए Feluda को उन्होंने उस रात कहा था कि वो घरेलू मामलों से दूर रहें। जयंत बाबू कहते हैं, ऐसे भी जहांगीर के उसके एक सिक्के की कोई ख़ास कीमत नहीं है, उतनी कीमत तो वो ब्लैकमेल के रूप में पहले ही मिस्टर रॉय को दे चुके हैं। इसीलिए वो अपनी जेब में से सिक्का निकालते हैं और Feluda को वापस कर देते हैं। वो बताते हैं कि डॉक्टर सरकार भी उनके साथ मिले हुए थे। मिस्टर चौधरी का बारह सिक्कों का कलेक्शन वापस पूरा हो जाता है। वो Feluda को उनकी फ़ीस देते हैं और Feluda, तोपशे और लाल मोहन बाबू इस केस को डिस्कस करते हुए वापस कलकत्ता आ जाते हैं। कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग थी। आप लोग को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक बटन को हिट करें और हाँ, कमेंट करना ना भूलें और जुड़े रहें मेरे चैनल से ऐसी ही दिलचस्प कहानियाँ सुनने के लिए। Thanks for listening. Bye for now.